इसी युद्ध के हालात खत्म नहीं हुए हैं इससे पहले कि बन्यामिन नतन्याहू कोई बड़ा फैसला ले वो तीन बहुत ही गंभीर क्राइसिस से घिर चुके हैं अब इसराइल की सेना को डर है कि कहीं इस हालात का फैदा एरान ना उठा ले देखे रेपोर्ट 24 घंटों के अंदर इसराइल और इरान की टक्कर में तीन बड़ी घटनाओं ने बैनमिन नेतन्याहू को पूरी तरह हिला कर रख दिया है नेतन्याहू को शौक नमबर वन अमेरिका ने इसराइली सेना की एक स्पेशल यूनिट पर प्रतिबंध लगाने की तयारी कर ली है नेतन्याहू को शौक नमबर टू इसराइल की मिलिटरी इंटेलिजेंस के चीफ ने पद से इस्तीफा दे दिया है नेतन्याहू को शौक नमबर तीन इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने कहा है कि इरान की मिसाइल पावर देखकर इसराइल खौफ में डूब चुका है इस वक्त इरान के इसराइल पर हमले और घाजा पर इसराइल की लगातार बंबारी के बीच नेतन्याहू की बहुत ही खतरनाक पोर्स इंटरनाशनल हेडलाइन बन चुकी है पश्यमी मीडिया देखिए उनके अकबार देखिए इसराइल की नेदजा येहूदा बैटैलियन पर बाइडन प्रतिबंध लगाने जा रहे हैं इस बैटैलियन पर आरोप है कि उसने फिलिस्तीनियों पर खुब जुल्म ढहाए है देखा जाए तो अमेरिका से आ रही ये खबरें बता रही है कि बहुत बड़े विबाद में घेचुकी है इसराइल की नेदजा येहूदा बटैलियन इस बटैलियन पर वेस्ट बैंक में मानवा धिकार उललंगन का इल्जाम है 1999 में बनाई गई बटैलियन में सिर्फ पुरुष सैनिक है और वो भी अती रूडिवादी पुरुषों को इसमें लिया जाता है नेदजा येहूदा बटैलियन पर लगे इल्जाम 7 अक्टूबर 2030 से पहले के है लेकिन वेस्ट बैंक का दूसरा सच ये है कि 7 अक्टूबर के बाद से वहाँ 460 से ज्यादा लोगों की इसरेल की सैन्ने कार्रिवाई में मौत हो चुकी है इसरेल की नेदजा येहूदा बटैलियन पर प्रतिबंद लगाने का मतलब है कि इसे अमेरिका से कोई सैन्ने मदद नहीं मिलेगी इसलिए यही है बेनेमिन नेतन याहूद को शौक नमबर फन नेजजा येहूदा बटैलियन पर पाबंदी का मतलब इसरेल की सेना पर काला धबबा नेतन याहू पहले ही अपने घर में लगातार प्रदर्शनों से जूज रहे है और अब उन्होंने अमेरिका की तरफ से आ रही इस रिपोर्ट को नाग का सवाल बना लिया है बाइडन का अक्रामक रवया देखकर नेतन याहू को बहुत गुस्सा आया है अब नेतन याहू की तरफ से रियाक्शन ऐसा हाया है कि सफ लग रहे कि असरेखकर अब ईड़ से ईड़ बजदेगा और उसकी राम ज्जो ऐगा, तबाग कर देखकर देखकर अब बेकिए, बेनमीन नेतनियाहू को शौक नंबर टू अजरेली सेना के इंटलिजजट्स शीफ ऐरान हलीवा नेस्तिफा देदिया है 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने इसरेल पर हमला किया पूरी दुनिया ने इसरेली टैंकों को जलते हुए देखा एक हजार से जादा इसरेली नागरिकों और सैनिकों की मौत हुई इसी के बाद से इसरेल में अंदरूनी कोहराम मचा था इस हमले के बाद इस्रेली मिलिटरी इंटेलिजन्स के प्रमुक मेजर जनरल एहरॉन हलीवा बहुत दबाव में थे और अब उन्होंने अपने ओहदे को छोड़ने का फैसला किया ये ऐसा वक्त है जब नेतनियाहू के सामने बहुत से फ्रंट खुले हुए हैं और उनके कमांडर भी बहुत ज़्यादा पेशक में है घाजा पर रोजाना नौन स्टॉप बंबारी के बावजूद इस्रेल अब तक हमास को खत्म कर पाने में नाकाम साबित हुआ है घाजा में 34,000 से ज़ादा लोगों की जान जा चुकी है लेकिन नेतनियाहू अब भी खाली हाँ थे 2024 में अप्रेल का महीना इस्रेल के लिए ही नहीं इस्रेल के प्राइम मिनिस्टर बेनमीन नेतनियाहू के लिए भी बहुत बड़ा शौक लेकर आया है अमेरिका इस्रेयल की मदद करने की बजाए उसकी सेना पर पाबंदी लगा रहा है इस्रेयल की पब्लिक नेतन्याहू के खिलाफ सडकों पर उतर चुकी है और इन सब के बीच एरान से बड़े युद्ध का खत्रा अब तक ठला नहीं है तहरान में इरान के सरोच नेता अली खामनेई ने मिलिटरी कमांडर्स की एक मीटिंग बलाई इसे इरान की पावर स्टेटमेंट कहा जा रहा है क्योंकि खामनेई ने इस मीटिंग में ऐसी बात कह दी हैं जिसे लेकर इस्राइल के जवाबी हमले वाले दावों पर सवाल और तेज हो गए हैं इस्राइल का दावा है कि उसने इरान के हमलों को नाकाम कर दिया था क्योंकि 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों से अटैक हुआ और 98% हमलों को आस्मान में ही रोग दिया गया जबकि इस्राइल से आई तस्वीरों से साफ है कि 13 अपरेल की रात इरान की कुछ मिसाइल इस्राइल के सुपर सीक्रेट नेवातिन एयर बेस पर गिरी थी इन मिसाइलों के साथ बड़े बं नेतन्याहू के साथ इस्राइल की साख पर गिर रहे हैं नेतन्याहू के कमांडर स्तीफा दे रहे हैं नेतन्याहू से इस्राइल की पब्लिक पूछ रही है कि घाजा में बंधक बनाय हुए लोग कब आजाद होंगे इस्राइल से लगाता पती के पाकिस्तान पहुशने से पहले ही पाकिस्तानी संसद में एक शर्मसार करने वाली घटना हुई है चोरों ने पाकिस्तान की संसद से सांसदों के चपल जूतों को गायप कर दिया बड़ी खबर ये भी है कि एरान के राजपती के दौरे को देखते वे पाकिस्तान में बिखारियों को लेकर एक बहुत खतरनाक ओर्डर जारी किया गया है। ये डगाती दिन दहाडे हुई सुरक्षा कर्मियों की मौजूदगी में हुई लेकिन इसे देख कोई नहीं पाया। और जब खबर मीडिया के सामने आए तो सुरक्षा कर्मियों को कुछ सूज नहीं रहा था कि वो जवाब क्या दें। इसलिए वो अपना सिर्ख खुजलाने लगे। पार्लिमेंट हाउस की मजजद से नमाजीयों के जूते चोरी करने वाला कौन था। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार आयास सादिक ने तहकिकात का हुकम दे दिया। मतलब अगर आप पाकिस्तान में हैं तो खुद की जान सहित अपने सामान के भी सुरक्षा की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ आप ही की है। पूरी खबर आपको आके बताएंगे लेकिन उससे पहले देखिए इरान के राज्रुपती जब पाकिस्तान पहुँचे तो क्या हुआ। उसकी साफ सफाई की और शाबाज ने कटोरा हाथ में उठा लिया। यानि शाबाज ने इरानी राज्रुपती के पाकिस्तान पहुँचने से पहले ही भीक लेने की पूरी तयारी कर ली। तो जनाब शावाज और मुनीर ने कटोरा लेकर भीक मांगने की पूरी रेहरसल कर ले थी वैसे पुरानी कहावत भी है कि भीक मांगने के लिए भी वेश धारन करना पड़ता है सो पाकिस्तान ने वही किया इरानी राश्ट्रपती का जहाज जैसे ही पाकिस्तान में लेंड हुआ उनका ग्रैंड वेलकम हुआ एयरपोर्ट पर रेड कार्पिट वेलकम दिया गया बात सिर्फ यहीं खत्व नहीं होती पार्ट मीडिया की खपरों के मताविक इब्राहिम रैसी के वलकम में पाकिस्तान इस कदर बेच गया कि उनका कराची दोरे का कारिक्रम बना तो पूरे कराची शहर को ही बंद कर दिया गया शहवाज की सरकार और मुनीर की आर्मी ने इसकी कोई वज़ा नहीं बताई लेकिन मीडिया के सूत्र बताते हैं कि यह फैसला कराची के भिखारियों की वज़ा से लिया गया ताकि इब्राहिम के सामने मुल्क की साफ सूत्री इमेज को पेश किया जा सके एक आंकडे के मुताबिर पाकिस्तान में भीक मांगना कोई शर्म की बात नहीं रही बलकि बाकायदा ये अब एक प्रोफेशन बन गया है खेर इसकी बात आगे करेंगे अभी बात इरान की अब आप ये जान लीजिए कि पाकिस्तान के भीक मांगने वाले कटोरे को एरान ने कितना फरा है बताया जा रहा है कि दोनो देशों के बीच बेठक कमुद्दा पाकिस्तान एरान के बीच की गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट है जो पैसे की कमी से सालों से लड़की हुई है अब पाकिस्तानी कटोरी की कहानी आगे सुनिये पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान हर रोज आहिस्ता आहिस्ता रसातल मे घुस्ता जारा है मुल्क में रोटी बनाने के लिए आटा नहीं है और ऐसे में अगर ये पाइपलाइन का प्रोजेक्ट शुरू नहीं हुआ तो पाकिस्तान पर डेड़ लाग करोड रोपे का जुर्माना लग सकता है अब जिस मुल्क में डाल तो छोड़िये आटा भी नहीं है वो कहां से लाता डेड़ लाग करोड रोपे इरान से इस दील को लेकर अमेरिका की नाराज़गी से बचने के लिए मार्च 2023 में पाकिस्तान ने एक डेलिगेशन वाशिंग्टन भीजा था इसका मकसद अमेरिका से प्रोजेक्ट आगे बढ़ाने के लिए छूट मांगना था ताकि वो इरान के चलते उन पर कोई पाबंदी ना लगा दे हलाकि अमेरिका ने अभी तक इस पर कोई फैसला नहीं दिया लेकिन पिछले साल पाकिस्तान के कार्यवाहत प्रधानमंत्री अन्वारोल हक काकर की अंतरिम सरकार ने प्रोजेक्ट के एक हिस्षे को मनजूरी दे दी इसी वज़े से पाकिस्तान 80 किलोमेटर लंबी गैस पाइपलाइन बिचाना चाहता है लेकिन अमेरिका के दबाओं की वज़े से उसे लगातार जुकना पड़ रहा है पाकिस्तान की हालत को समझने के लिए इस खबर पर भी गौर कीजिए पाकिस्तान में नई सरकार के गठन के बाद ही पाकिस्तान के वजीर आलासा शी जिन्पिंग के मुल्क जाने की तयारी में थे लेकिन चाह कर भी शाबाज का चीन दोरा अब तक नहीं हो पाया क्योंकि पाकिस्तान इंटरनाशनल एरलाइन्स की हालत ठीक नहीं है उसके कई विमान आस्मान में ओड़ने की जगा एरपोर्ट पर धूल फांक रहे हैं और जानकारी के मुताबिक शाबाज का प्लेन भी पाकिस्तान इंटरनाशनल एरलाइन्स यानि PIA का ही है अब पाकिस्तानी संसत परिसर से गायब होए जूते चपलों की खबर भी जान लीजे संसत में हुई ऐसी घटना पर स्पीकर ने जाँच के आदेश दिये हैं संयोग्त सेचिव प्रशासन और सार्जेंट एट आम्स अस्तर के अधिकारियों को घटना की जाँच करने का काम सौपा गया है और CCTV फोटेज के निगरानी के माध्यम से अपराधियों की पैचान करने के प्रयास जारी है चलिए चीन से आपको खबर बता दे जहां के लिए ये बुरी खबर है क्योंकि पाकिस्तान की तरह चीन में भी अर्थव्यवस्ता पूरी तरह से हिल चुकी है प्रापरटी बाजार से लेकर सबजी मंडी ता चीन की खालत पस्त है